फोटोडायोड्स, क्या काम होता है फोटोडायोड्स का? photodiode डिटेक्ट करते हैं कि हमारे पास कौन सी पर्टिकुलर वेवलेंथ आ रही है या नहीं आ रही है। तो देखो उसमें होता क्या है, हमारे पास मान लो इस तरीके से, अब ये है तो एक pn junction diode ही, इसको आप फॉरवर्ड बायस में लगा दोगे तो हमारे पास क्या होने वाला है, इस तरीके से उसका कुछ ग्राफ आता है, ठीक है। क्यों होता है ये? Because of majority charge carriers. अब देखो इसको हम यहाँ से थोड़ा सा खुला रखते हैं, खुला रखते हैं तो यहाँ से इस तरीके से वेवलेंथ आएगी, यहाँ से इलेक्ट्रॉन को आयोनाइज कर देगी, इलेक्ट्रॉन आयोनाइज होएगा तो हमारे पास कुछ इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाएगा, उसके कारण भी हमारे पास कुछ करंट ऐड हो जाएगा। तो ऑलरेडी काफ़ी हाई करंट था, उसमें थोड़ा सा और करंट ऐड हो गया, तो क्या वो हम सेंस कर पाएंगे उसको? हमें पता ही नहीं चलेगा डिफरेंस क्या है। तो इसलिए हम इसको फॉरवर्ड बायस में यूज़ नहीं करते, इसको हम रिवर्स बायस में यूज़ करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, it is used in reverse bias. अब देखो यूज़ कैसे होता है। देखो ये रिवर्स बायस में मान लो लगा हुआ है, तो रिवर्स बायस में अब आप कितना भी वोल्टेज लगा दो, हमें एक फिक्स्ड कांस्टेंट वोल्टेज मिलता है, सॉरी करंट देखने को मिलता है। ओके, वो करंट क्यों होता है? Because of minority charge carriers. अब यहाँ पे जितने भी माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे उसके कारण हमें कुछ करंट देखने को मिलेगा। मान लो यहाँ पर हम बहुत सारे इस तरीके से फोटॉन डालने लग जाएं, फोटॉन डालेंगे तो हर एक फोटॉन के कारण हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होगा, एक फोटॉन से एक इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होता है, तो उसके कारण हमारे पास नए यहाँ पर कुछ चार्ज कैरियर्स आ जाएंगे। और क्योंकि ये रिवर्स बायस में है तो हमारे पास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगा होगा और वो फटाक से ड्रिफ्ट होकर के हमारे पास कुछ करंट यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब ये करंट ऑलरेडी था माइक्रो एम्पियर्स में, तो अब हमें थोड़ा सा जो इंक्रीज इन चेंज है, करंट है, वो देखने को मिल जाएगा। पहले भी इंक्रीज उतना हो रहा था, यहाँ पे भी इंक्रीज उतना हो रहा था, दोनों में इंक्रीज सेम होता है, लेकिन क्योंकि ये पहले ही बहुत ज़्यादा वैल्यू थी उसमें थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो हम उसे नोटिस नहीं कर पाते। यहाँ पे नोटिस हमें क्लियरली देखने को मिलता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, जितने ज़्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स आएंगे उतने ज़्यादा नंबर ऑफ हमारे पास क्या होने वाले हैं, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो जाएंगे। तो यहाँ पे इंटेंसिटी ज़्यादा होगी। इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है? Number of photon. Intensity which is equal to number of photons. तो हम बोल सकते हैं current I, current is proportional to intensity, ठीक है। तो हमें बस यही समझना होता है। आपसे सवाल कैसे पूछा जाएगा, I one, I two, I three, बताओ इसमें से किस में इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन ज़्यादा थी, लाइट इंटेंसिटी ऑफ लाइट। तो भाई I three में ज़्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स रहे होंगे। यहाँ पे और एक चीज़ आती है, हमारे पास इसकी जो लाइट की एनर्जी है E is equal to H C upon lambda या एच न्यू हम जो लिखते हैं, वो ज़्यादा होनी चाहिए। किससे? जो हमारे पास एनर्जी का गैप होता है, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में जो एनर्जी का गैप होता है उससे ज़्यादा एनर्जी होनी चाहिए फोटोन की, तभी वो आयोनाइज करा करके उसको ऊपर वाले बैंड में ला पाएगा। तो हमारे पास बस इतना ही होता है photodiode में, रिवर्स बायस में यूज़ किया जाता है एंड इंटेंसिटी जो कि नंबर ऑफ फोटोन है, करंट डायरेक्टली उसके प्रोपोर्शनल आता है।
A PN photodiode is fabricated from a semiconductor with a band gap of 2.5 electron volt. It can detect a signal of wavelength. बहुत ही अच्छा सवाल है, हमें बैंड गैप दे दिया, उसके करस्पॉन्डिंग कुछ वेवलेंथ आ जाएगी। वीडियो को पॉज करो, बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या है। इसका करेक्ट आंसर है सी। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट ट्रिक बता दूँ। देखो हमारे पास क्या होता है, डायोड में इस तरीके से एक इलेक्ट्रॉन को आयनाइज करके हमको ऊपर भेजना है, तो ऊपर भेजने के लिए हमें कुछ एनर्जी उसको देनी पड़ेगी। अगर हमारे पास सबसे ज़्यादा एनर्जी वाला जो ऑप्शन है, इनमें से सबसे ज़्यादा जिसकी एनर्जी होगी वो डेफिनेटली उसको ऊपर भेज सकता है ना, उसके पास तो काफ़ी एनर्जी है। तो इन सब फोटोन में सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी है? जिसकी वेवलेंथ सबसे छोटी है। इन सब में सबसे छोटी वेवलेंथ कौन सी है? देखो नैनोमीटर से कंपेरिजन में तो एंगस्ट्रॉन्ग छोटा आता है, एंगस्ट्रॉन्ग में भी चार हज़ार सबसे छोटा है, इसलिए सी इज़ और करेक्ट आंसर। फिर भी देख लेते हैं किस तरीके से होगा। तो देखो हमारे पास एनर्जी की जो वैल्यू आ जाती है E is equal to H C upon lambda. तो यहाँ से मुझे पता चल जाता है वेवलेंथ की वैल्यू आ जाएगी one two four zero zero angstrom electron volt divided by energy gap कितना था, टू पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये इस तरीके से कट जाता है। इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मैं लिख सकता हूँ this will be equal to one two five zero zero कर दो ऊपर, नीचे टू पॉइंट फाइव कर देता हूँ। ये कट जाता है, पच्चीस होता तो ये फाइव आता, लेकिन अब ये फिफ्टी हो जाएगा, तो this is equal to five thousand angstrom. Ideal case में फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉन्ग से भी उसका काम चल जाएगा। क्या ये यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो फील करने की कोशिश करो, इस वेवलेंथ को डिटेक्ट किया जा सकता था, लेकिन इससे ज़्यादा एनर्जी वाले किसी भी फोटोन को डिटेक्ट कर लिया जाएगा। इससे ज़्यादा एनर्जी वाला कौन सा है? फोर थाउजेंड इज़ मोर, ये इसके पास मतलब ज़्यादा एनर्जी होती है। Energy of four thousand is more than energy of five thousand angstrom. इसका मतलब C is our correct answer. ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा है, एक्चुअली एक छोटा सा हिस्सा है एक जो बहुत ही छोटे से प्यारे से क्रैश कोर्स का। जी हाँ, उसमें हमने चालीस दिन में पूरी की पूरी फिजिक्स इलेवंथ और ट्वेल्थ की कंप्लीट कर ली है और दो दो घंटे के वीडियोस होते हैं, कुछ एडिशनल एक्सरसाइजेस के एडिशनल वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे वहाँ पर। पूरी की पूरी फिजिक्स है, नोट्स आप चाहो तो डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। Colourful handmade notes with custom made graphics पूरी की पूरी फ्री है। कहाँ से डाउनलोड करोगे सारी पीडीएफ? डिस्क्रिप्शन में जो कोर्स पेज है उसी से जाइए, वहाँ पर आपको ड्राइव लिंक मिल जाएगा, वहाँ से सारे के सारे डाउनलोड कर सकते हो। साथ में मेरे ब्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं जा रहा हूँ ऑल इंडिया रोड ट्रिप पे। And I wish you all the best. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।